तो आज के इस वीडियो में हम सब ये सीखने वाले हैं कि ईपिक जो आता है मतदान पहचान पत्र दोस्तों, ये आप कैसे डाउनलोड्स करेंगे। दोस्तों आपने बहुत से वीडियो देखे होंगे जहां पर दोस्तों आपको बताया जाता है कि आप इस तरीके से डाउनलोड्स करें, लेकिन दोस्तों इस वीडियो में आपको पूरा क्लियर समझाने वाला हूं कि इसे आप कैसे डाउनलोड्स करेंगे। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, ज़्यादा समय बर्बाद ना करते हुए। सबसे पहले दोस्तों गूगल क्रोम ब्राउजर पे आपको जाना है। गूगल क्रोम ब्राउजर पे आपको लिखना है E C I dot G O V dot in, या तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक हम दे देंगे, तो आप वहां पर क्लिक कर सकते हैं। जैसे ही दोस्तों आप वहां पर क्लिक करते हैं, आप सब लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का डैशबोर्ड ओपन हो जाता है। यहाँ पर दोस्तों आपके सामने मिलता है डाउनलोड EPIC कार्ड, यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों आप सब लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाता है। सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पर मिलता है Voter portal, यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक यहाँ पर कर लेना है। दोस्तों जब भी आप Voter portal पे आते हो पहली बार, तो यहाँ पर आपको एक लॉगिन आईडी और एक पासवर्ड की आवश्यकता होती है। दोस्तों अगर आपके पास लॉगिन आईडी और पासवर्ड नहीं है तो आप यहाँ पर क्रिएट एन अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं, आप सब लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाता है, जहाँ पर आपसे बताया जाता है कि आप एक ईमेल आईडी से यहाँ पर साइन अप कर सकते हैं या फिर आप अपने एक मोबाइल नंबर से साइन अप कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप अपने ईमेल आईडी से साइन अप करना चाहते हैं तो आप अपना ईमेल आईडी यहाँ पर फिल करेंगे। अगर आप अपने मोबाइल नंबर से साइन अप करना चाहते हैं तो मोबाइल नंबर को यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद दोस्तों आप पर आप जैसे ही मोबाइल नंबर फिल करते हैं, सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपने जो मोबाइल नंबर यहाँ पर फिल किया है उसी मोबाइल नंबर पे छः डिजिट का वेरिफिकेशन कोड सेंड हो जाता है, जिस कोड को आपको इस वाले बॉक्स में फिल करना है। ओटीपी को फिल करने के बाद आप वेरीफाई के ऑप्शन पर क्लिक कर लेंगे। अब आप देख सकते हैं आप सब लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाता है। यहाँ पर आपको एक नया पासवर्ड बनाना है। जो पासवर्ड आप यहाँ पर बनाते हैं सेम वही पासवर्ड आप यहाँ पर भी बना लेंगे। लेकिन दोस्तों पासवर्ड बनाने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं, जो ओटीपी अभी सेंड हुआ है उस ओटीपी को आपको 10 सेकंड के अंदर ही वेरीफाई करना होता है, नहीं तो दोस्तों वो ओटीपी वहाँ पर एक्सपायर हो जाता है। ठीक है, पासवर्ड दोस्तों आपको कैसे बनाना है, जैसे कि यहाँ पर मैं कैपिटल में लिख देता हूँ यस, उसके बाद यू, फिर जे आई टी, फिर वन टू थ्री, फिर एट द रेट भी लगा सकते हैं। ठीक है, चलिए दोस्तों कुछ इस, इस प्रकार से हम लोग यहाँ पर पासवर्ड जनरेट कर लेते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं हम लोगों ने कंफर्म यहाँ पर जो है पासवर्ड जनरेट कर लिया है। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को वेलकम के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं आप सब लोगों के सामने पोर्टल पोर्टल का डैशबोर्ड आप लोगों के सामने ओपन हो जाता है। दोस्तों यहाँ पर मैं सबसे पहले आपको बता दूं, कुछ आप लोगों को यहाँ पर पर्सनल डिटेल्स भी देना होता है, जो कि आपका नाम, आपका सरनेम, आप कहाँ से हैं, सब डिटेल्स यहाँ पर आप फिल कर सकते हैं।
यहाँ पर फिल करने के बाद नीचे आपको सबमिट का जो बटन दिख रहा है यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना। जैसे ही आप सब अपना पर्सनल डिटेल्स दे देते हो, आप सब लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का डैशबोर्ड ओपन हो जाता है। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक एक करके समझाता हूँ। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर जो आपको मिलता है न्यू वोटर रजिस्ट्रेशन, यहाँ से दोस्तों आप किसी का भी एक नया वोटर आईडी कार्ड जनरेट कर सकते हो। यानी कि दोस्तों आप घर बैठे ही अपने मोबाइल से ही किसी का भी वोटर आईडी कार्ड यहाँ से बना सकते हो, ठीक है। अब दोस्तों जैसे कि आपके वोटर आईडी कार्ड में कोई भी गलती हो चुका है या तो या तो आपके पिताजी का नाम या फिर आपका नाम गलत है, तो दोस्तों यहाँ पर आप करेक्शन इन वोटर आईडी से करेक्शन कर सकते हो अपने स्मार्टफोन से घर बैठे ही। अब दोस्तों बहुत सी बार ऐसा होता है कि आपका वोटर आईडी कार्ड आप किसी अन्य स्टेट में चले गए हो और आप किसी और स्टेट से वो वोटर आईडी कार्ड जनरेट किए हो, ठीक है, बनाए हो, तो दोस्तों आप यहाँ से शिफ्ट टू प्लेस से वहाँ से इसे शिफ्ट कर सकते हो, ठीक है। अब दोस्तों जैसे कि आप लोगों का वोटर आईडी कार्ड कहीं पर खो जाता है या फिर कहीं पर गुम हो जाता है, ठीक है, ऐसे में दोस्तों आपको वोटर आईडी कार्ड की आवश्यकता होती है। दोस्तों आप यहाँ पर replacement of voter ID card पे जा कर के यहाँ से आप एक नया वोटर आईडी कार्ड को ऑर्डर कर सकते हो, जहाँ से दोस्तों आप लोगों को एक नया वोटर आईडी कार्ड मिल जाता है मात्र दोस्तों तीस रुपये में, ठीक है। अब दोस्तों जैसे कि आपके फैमिली में या फिर आपके ग्राम सभा में किसी की मृत्यु हो जाती है, ठीक है, अब दोस्तों उसका वोटर आईडी कार्ड से नाम यानी कि वोटर लिस्ट से उसका नाम डिलीट करने के लिए, हटवाने के लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों सबसे लास्ट में जो आता है दोस्तों यहाँ पर मिलता है वोटर इपिक डाउनलोड्स, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर जो मैं आपको ये वीडियो बता रहा हूँ यहीं से आपको बता रहा हूँ कि आपको कैसे इसे डाउनलोड्स करना है। इसे डाउनलोड्स करने के लिए दोस्तों आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। दोस्तों आप जैसे ही वहाँ पर क्लिक करते हो आप सब लोगों को दोस्तों वहाँ पर दो ऑप्शन मिल जाते हैं। पहला ऑप्शन दोस्तों आपको ये मिलता है कि आप अपने नाम के जरिए अपना वोटर आईडी कार्ड को डाउनलोड कर सकते हो। दूसरा ऑप्शन ये होता है कि दोस्तों आपका जो ईपिक नंबर होता है उससे आप अपना वोटर आईडी कार्ड को डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों अभी तक वहाँ से आप लोग वोटर आईडी कार्ड सिर्फ वही लोग डाउनलोड्स कर सकते हैं दोस्तों जो 2021 में, ठीक है, जो 2021 में जनवरी के महीने में अपना वोटर आईडी कार्ड बनवाए हैं, ठीक है, वो दोस्तों 25 जनवरी से लेकर के डाउनलोड्स कर सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों देखिए वो इसीलिए डाउनलोड कर सकते हैं क्योंकि दोस्तों वो 2021 में जनवरी के महीने में अपना वोटर आईडी कार्ड डाउनलोड बनवाए हैं और उसमें मोबाइल नंबर भी उनका लिंक होना चाहिए, तभी दोस्तों वो वोटर आईडी कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों ऐसे में बहुत से पुराने लोग होते हैं जो दोस्तों अपना वोटर आईडी कार्ड को डाउनलोड करना चाहते हैं। दोस्तों वो लोग अपना वोटर आईडी कार्ड को 1 फरवरी 2021 से वो लोग भी अपना वोटर आईडी कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इसी प्रकार का आपका वोटर आईडी कार्ड डाउनलोड का यहाँ पर आपको बताया भी गया है मतदाता सूची विशेष संक्षिप्त पुनि रक्षण, ठीक है। उसके बाद 2021 के दौरान मतदाता सूची में नाम दर्ज कराने वाले नए मतदान, ठीक है, 25 से 31 जनवरी 2021 के दौरान एवं 1 फरवरी 2021 के उपरांत आम मतदाता अपना ई मतदान पहचान पत्र डाउनलोड करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों कुछ इसी प्रकार से ही आप लोग अपना वोटर कार्ड को डाउनलोड करेंगे। जो भी ईपिक आपका वोटर आईडी कार्ड मतदान कार्ड है उसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप लोग पहले ही आप लोगों का वोटर आईडी कार्ड बना है तो आप लोगों को थोड़ा सा वेट करना है। एक फरवरी के बाद दोस्तों आप लोग भी यहाँ से अपना वोटर आईडी कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप लोग दो हज़ार इक्कीस में और जनवरी के महीने में अपना वोटर आईडी कार्ड को बनवाए हैं तो दोस्तों आप लोग यहाँ से अपने नाम के सहारे चेक कर सकते हैं, या तो दोस्तों मोबाइल नंबर के सहारे चेक करके अपना वोटर आईडी कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप लोगों को वोटर आईडी कार्ड को डाउनलोड करना है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। जैसे ही दोस्तों यहाँ पर नोटिफिकेशन कुछ भी आता है आप लोगों को वीडियो का सहारे बता दूंगा कि आप लोग वहाँ से क्या-क्या नोटिफिकेशन आया है, कैसे आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। हाँ दोस्तों हम उम्मीद करेंगे ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर लेना। अगर आप लोग ऐसे ही वीडियो देखना पसंद करते हो इस चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल नोटिफिकेशन को जरूर प्रेस करना। चलिए मिलते हैं एक ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त। बाय बाय, धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।